अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत सोलन एकाई द्वारा आज रीजनल हॉस्पिटल सोलन में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया इस रक्तदान शिविर में ब्लड बैंक की इंचार्ज डॉक्तर मुक्तार रस्तोगी विशेश रूप से उपस्थित रही उन्होंने बताया कि कोरोना के चलते ब्लड की कमी हो रही है महामारी के कारण ब्लड कैम्प अलग अलग जगा पर आयोजन नहीं कर पा रही है लेकिन फिर भी अस्पतालों में आपरेशन वा अन्य गतिविधियां सोचारों रूप से चल रही है जिसके लिए रक्त की आवशक्ता रहती है उन्होंने सभी लोगों से आग्रह किया कि रक्तदान के लिए ज़ादा से ज़ादा लोग आ गया है उन्होंने कहा कि जिन्होंने टीका करण करवा लिया है वे लोग 14 दिन के बाद रक्तदान कर सकते हैं आज हमारे हां बेजनर होस्पिटल सोलन के ब्लड रेंट में अखिर भाग के विभ्याती पतिशत के जो हमारे सदर से हैं उन्होंने अभीशेख जी के नेतित्व में यहां पर ब्लड डोनेशन का कैंप और यह काफी अच्छा हमको इसमें रेस्पॉंस मिला है करीब चालीश के करीब जो दोनस थे उन्होंने यहां पर डोनेट करा है इस समय कोरोना के चलते काफी कमी हो गई है जो क्योंकि हम ब्लड कर सकते हैं सिर्फ एक बात दोनेशन के लिए आपके आएं आरे सोलन में सबेरे सारे नौ वज़े से चार वज़े तक किसी भी समय वह आकर अपना ब्लड डोनेशन कर सकते हैं सिर्फ एक बात ध्यान में रखनी होगी कि अगर वह व्यक्ति ने किसी ने कोविड का वैक्सिनेशन करवाया है तो वैक्सिनेशन के 14 दिन के बाद वह ब्लड दे सकते हैं और अगर वह पॉजिटिव आए हैं तो पॉजिटिव होने के जिए फीक होने के एक महीने बाद जो दिव्य ही माचल टीवी के लिए सोलन से मोहिनी सूथ की रिपोर्ट अगर आप भी आभूशन खरीदना चाहते हैं तो चले आएए आज ही भूशन जोलन सोलन